सो जय हिंद दोस्तों, I am back. मैंने आपसे पिछले video में क्वेश्चन पूछा था कि आपको उसका आंसर मिला। देखो मैं फिर से बताता हूं, point zero eight divided by twelve. सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर देता हूं सारा चीज। तो shift nine three equal to A C, सब कुछ क्लियर हो गया। अब मैंने आपसे क्वेश्चन ये पूछा था कि point zero eight divided by twelve, इसका आंसर आ रहा है वन बाय वन फिफ्टी। मैंने एस डी वाला बटन दबाया तो देखिए ये आ रहा है आंसर में। तो इसका एक्चुअल में मतलब क्या है, into ten to the power minus three, मतलब क्या है six point six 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 को मेरे को डिवाइड करना है by one thousand. Ten to the power three का मतलब क्या होता है one thousand, and ten to the power minus three का मतलब क्या होता है वन बाय वन थाउजेंड। तो मेरे को इसको डिवाइड करना है, तो इसका जो एक्चुअल आंसर है ना वो समथिंग आएगा point double zero six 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 something, कुछ ऐसा आंसर आएगा। तो इसको डील करने के लिए क्या करना पड़ेगा, देखिए मैंने एसी दबा दिया, मैं शिफ्ट में गया, मोड में गया, एट में देखिए क्या लिखा हुआ है, N O R M, norm. तो मैं एट दबाऊंगा, नॉर्म वन से टू आ रहा है, like norm one that symbol and two, आपको टू दबाना है, आपको टू दबाना है। और अब आप कोई भी टाइप का कैलकुलेशंस करिए, देखो कि आपको कितना बढ़िया सा आंसर देगा। Point zero nine divided by one one for example, तो आंसर देखिए ये आ रहा है। मैंने एस डी दबाया, अब देखिए ऐसा आंसर आएगा। Are you getting my point? And साथ ही साथ आप वैल्यूज को फिक्स भी कर सकते हो। For example shift mode fix मैं करता हूं, मेरे को फाइव डेसिमल प्लेस में आंसर चाहिए, तो मैंने फाइव को फिक्स कर दिया। अब देखो point zero nine divided by eleven, ये देखिए। तो these are all the basic features of using your calculator F X eighty two E S plus. मैंने आपको स्टोर करना सिखाया, मैंने आपको फिक्स करना सिखाया, मैंने आपको नॉर्म सिखाया, मैंने आपको एम टी एस सिखाया। So these are all the basic features. अब मैं आपको बताता हूं, अगर आपको e to the power five का वैल्यू चाहिए तो आप कैसे करोगे? एल एन के ऊपर में देखिए e दिया हुआ है एंड वो येलो में दिया हुआ है, तो आप क्या करेंगे, शिफ्ट दबाएंगे एंड एल एन दबाएंगे, शिफ्ट दबाएंगे एंड एल एन दबाएंगे, तो e के पावर में आ गया। मान लो मेरे को निकालना है पॉइंट जीरो फाइव, तो मैं इक्वल टू दबाऊंगा तो मेरा आंसर आ जाएगा। या बहुत बार यूज करते हैं। मेरे को करना है hundred into e to the power point zero five, तो मैं कैसे करूंगा, देखो मैंने किया हंड्रेड इंटू शिफ्ट फिर एल एन दबाया, अब मैं ई के पावर में आ गया, अब पॉइंट जीरो फाइव। अब मान लो मेरे को कुछ और भी नीचे करना है तो मैं क्या करूंगा, राइट एरो वाला जो है ना उसको दबाऊंगा, तो राइट एरो दबाते ही मैं नीचे आ जाता हूं। अब मेरे को याद आया कि नहीं यार e to the power point zero five नहीं होना चाहिए था, ये होना चाहिए था e to the power point one five. अब मैं क्या करूंगा, लेफ्ट वाला जो एरो है उसको दबाऊंगा, देखो फिर से ऊपर आ गए, देखो अब यहां पर आ गया। मैं करूंगा डिलीट, डिलीट से क्या हुआ, जीरो हट गया, मैं वहां पर वन डाल सकता हूं, ठीक है। अब मैं नीचे उतर रहा हूं, देखो राइट बटन दबाया एक बार, फिर से राइट दबाया, अब मेरे को करना है इंटू सिक्सटी फाइव, तो मैं फिर से इक्वल टू दबा सकता हूं।
सो ये कैलकुलेटर बहुत इजी है। अब मेरे को याद आया कि नहीं भाई, ये जो पूरा चीज है इसको मेरे को दो हज़ार से डिवाइड करना है, तो मैं क्या करूंगा, ये देखो मैंने इस पूरे में ब्रैकेट डाल दिया, मैं right arrow and left arrow को यूज कर रहा हूं, मैंने पूरे में ब्रैकेट डाल दिया एंड अब मैं क्या कर रहा हूं, ए बी एस के नीचे वाले बटन को मेरे को दबाना है। ए बी एस के नीचे वाले बटन को दबाया, अब मैंने दो हज़ार से इसको डिवाइड किया तो मेरा आंसर आ गया। So it's very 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 easy. अब मैं आपको एक प्रॉब्लम बताता हूं जो आप जनरल में फेस करोगे इस कैलकुलेटर को यूज करने के लिए। अच्छा, उसको उसको बताने से पहले मैं आपको रूट वाला फंक्शन नहीं बता पाया। चौंसठ, अब जैसे मान लो क्या करना है, आपको पहले रूट वाला बटन दबाना है, चौंसठ पहले नहीं, पहले आपको रूट वाला बटन दबाना है। याद आ रहा है, ऐसे एक तो है एंड फिर उसमें एक बॉक्स बनाया हुआ है, तो root sixty four is equal to what eight. अगर आप पहले सिक्सटी फोर लिख देंगे फिर रूट दबाएंगे तो नहीं होगा, आपको क्या करना है, रूट दबाना है, फिर आपको करना है हंड्रेड, तो आपका आंसर आ जाएगा। Are you getting my point? It's very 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 easy to use. अब मैं आपको एक कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन इस कैलकुलेटर में करके दिखाता हूं, आप लोग भी मेरे साथ साथ करेंगे। मैं टाइप कर रहा हूं, आप लोग भी करना। One minus bracket open one plus point one bracket close to the power. अब मेरे को क्या करना है, ये पूरा चीज के पावर में जाना था, सिर्फ पॉइंट वन के पावर में नहीं, ये जो पूरा है one plus point one which is one point one, but मैं ऐसे लिखा हूं, मेरे को इस पूरे चीज के अगर पावर में जाना है इसलिए मैंने ब्रैकेट दिया इसको अलग से। Are you getting my point? मैंने इस पूरे चीज में ब्रैकेट क्यों दिया है, जब मैं ब्रैकेट देता हूं तो पूरे चीज के पावर में जाते हैं। तो x, x है, x के पावर में एक जो वाला है वो वाला दबाएंगे, वो वाला हम लोग दबाएंगे। अब यहां पर करेंगे माइनस टेन, ठीक है। अब नीचे उतर जाएंगे। अब मेरे को ना ये पूरे चीज में डिवाइड करना है, मैं दबाता हूं डिवाइड वाला बटन, लेकिन देखो वन में तो आता ही नहीं है डिवाइड। तो मैं फिर से क्या करता हूं, मैं समझा आप लोग का क्यों नहीं आ रहा है ये चीज, क्योंकि आपने ब्रैकेट नहीं दिया। ये जो डिवाइड वाला फंक्शन है, आपको कहां से कहां तक डिवाइड करना है, आपको पूरे में एक ब्रैकेट देना पड़ेगा, तब जाके ये डिवाइड वाला फंक्शन काम करेगा। तो जैसे देखो मैंने फिर से इसको मिटा दिया, मैं फिर से स्टार्ट करता हूं। अब की बार मैं ब्रैकेट के साथ में स्टार्ट करूंगा, तो one minus bracket open one plus point one bracket close to the power minus ten. फिर मैं नीचे आ गया और मैंने ब्रैकेट क्लोज किया। जितने ब्रैकेट्स ओपन किए हैं अगर उतने ब्रैकेट्स क्लोज नहीं करेंगे तो एरर आएगा कैलकुलेटर में। मैं बोलता हूं जितने ब्रैकेट्स ओपन किए हैं अगर उतने ब्रैकेट्स क्लोज नहीं करेंगे तो कैलकुलेटर में एरर दिखाएगा। डिवाइडेड बाय पॉइंट वन। अब देखो इतना कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन को आप पूरे एक बार में सॉल्व कर सकते हो। This we use in annuities in C M one. इसको पूरे को मैं एक बार में सॉल्व कर सकता हूं। इक्वल टू दबाया और आंसर आ गया।
अब इसमें और भी मैं कुछ कर सकता हूं प्लस। अब देखो मैं यहां पर यहां पर अभी मेरा कर्सर है, मेरे को एकदम एंड में लेके जाना है, तो मैं लेफ्ट वाला एरो दबाऊंगा। देखो लेफ्ट वाला एरो दबाया, अब अगर मैं राइट वाला एरो दबाऊंगा तो वो एकदम स्टार्ट में आ जाएगा। Left right left right. अब मेरे को एकदम एंड में जाना है तो मैं क्या करूंगा, लेफ्ट वाला दबाऊंगा। तो यहां पर मैं प्लस करता हूं। अब मेरे को करना है one thousand divided by bracket open one plus point one to the power, मेरे को इसके पूरे के पावर में चाहिए था फाइव। ये देखो मेरा आंसर आ गया। सो, इतने सारे कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशंस आप इसको चेक कर सकते हो, लाइक आप राइट लेफ्ट ऊपर नीचे करके आप इसको चेक कर सकते हैं। You should try this out at your home also. So this was my third video on basic features of calculator. अब जैसे एक और फंक्शन है एट, देखो x to the power minus one है ना, मैंने क्या किया, कुछ भी नहीं किया, मेरे को करना है वन बाय नाइन। तो मैं वन बाय नाइन का मतलब क्या, nine to the power minus one, देखो नाइन और ये वाला बटन दबा दिया तो इसका मेरा आंसर आ गया। अब मैं जब एच डी करूंगा तो देखो वो चीज आता है। तो इस वीडियो में हमने सीखा। अब मैं एक बार फिर से करके देखता हूं, point two divided by for example twelve, one by sixty आ रहा है। अब मेरे को करना है इसको एच डी, तो देखो ये आंसर आ रहा है। अगर मेरे को करना है point double zero two divided by twelve, ठीक है, वन बाई सिक्स थाउजेंड आ रहा है। तो देखो ये डेसिमल में ही आंसर आ रहा है, वो नहीं आ रहा है into something to the power minus three minus four, वो सब नहीं आ रहा है। तो वो किसका कमाल है, NORM का कमाल है। Thank you.